नमस्कार, मैं Harishankar व्यास। सप्ताह की गपशप के दूसरे पार्ट में केजरीवाल की गुजरात में परीक्षा और बाकी दलों पर केजरीवाल की हिंदू राजनीति के असर का खुलासा है। समझना चाहिए कि वोट के आंकड़ों में केजरीवाल की राजनीति के गुजरात में क्या अवसर है। तभी इस पार्ट की पहली गपशप का शीर्षक है, गुजरात में रियल लड़ाई है मोदी बनाम केजरीवाल की है। ध्यान रहे, गुजरात में कोई 88 प्रतिशत हिंदू आबादी है और Arvindkajeriwal ने साफ कर दिया है कि उनको इसी की राजनीति करनी है, इन्हीं पर राजनीति करनी है। उन्होंने कोई 10 प्रतिशत मुस्लिम आबादी को छोड़ दिया है। तभी बिल्किस बानो के साथ बलात्कार के दोषियों को समय से पहले जेल से रिहा किया गया तो आम आदमी पार्टी ने इस पर बयान नहीं दिया। उल्टे जब इस बारे में पूछा गया तो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और आपके नंबर दो नेता मनीष सिसोदिया ने कहा कि यह उनका मुद्दा नहीं है। सिसोदिया ने कहा कि वे स्कूल बनाने वाले और अस्पताल बनाने वाले हैं। इसी से आम आदमी पार्टी ने साफ कर दिया कि उसको कैसी राजनीति करनी है। अब Arvindkajeriwal ने रुपए पर लक्ष्मी और गणेश की फोटो लगाने की बात करके भी अपना एजेंडा और साफ कर दिया। जाहिर है वे हिंदुत्व की राजनीति का एक प्रयोग गुजरात में गंभीरता से कर रहे हैं। उनको पता है कि 10 प्रतिशत के करीब मुस्लिम वोट में आम आदमी पार्टी को कांग्रेस का मुकाबला करना होगा और अगर ओवैसी की पार्टी चुनाव लड़ने उतरी तो उससे भी मुकाबला होगा। इसकी बजाय 90 प्रतिशत के करीब हिंदू वोट में मुख्य मुकाबला भाजपा के साथ है। भाजपा को पिछले विधानसभा चुनाव में उनपचास प्रतिशत के करीब वोट मिले थे। इसका मतलब है कि कुल हिंदू वोट का 60 प्रतिशत भाजपा को मिला था और 40 प्रतिशत वोट कांग्रेस को मिला था। वे उस 40 प्रतिशत हिंदू वोट को टारगेट कर रहे हैं जो पिछली बार कांग्रेस को मिला था और पहले भी मिलता रहा था। यह वोट स्थायी रूप से भाजपा विरोधी है। इस वोट के अलावा भाजपा को मिलने वाले 60 प्रतिशत हिंदू वोट में भी केजरीवाल यह संदेश बनवा रहे हैं कि वे भी भाजपा की तरह है या भाजपा से ज्यादा कट्टर हिंदू राजनीति कर सकते हैं। इसके अलावा उनका मैसेज है कि वे गरीबों को सारी चीजें मुफ्त में देते हैं। तभी हैरानी नहीं होगी कि यदि वे भाजपा के समर्थक हिंदू वोटों में भी अच्छी खासी सेंध लगाने में कामयाब हो। यह संभावना इस वजह से भी है क्योंकि गुजरात में विकास के तमाम दावों के बावजूद इकतीस लाख छप्पन हजार से ज़्यादा परिवार गरीबी रेखा के नीचे है। यह आंकड़ा गुजरात सरकार ने 31 अगस्त 2021 को विधानसभा में बताया था। इसका मतलब है कि औसतन सवा से डेढ़ करोड़ आबादी गरीबी रेखा के नीचे। इस आबादी को केजरीवाल के वादे अपील कर सकते हैं। राज्य में कोई पौने पंद्रह प्रतिशत आदिवासी आबादी है, जिसे केजरीवाल की कल्याणकारी योजनाएँ अपील कर सकती है। मुफ्त में बिजली और पानी देने की घोषणा उन्होंने कर दी है और सभी वयस्क महिलाओं को एक एक हजार रुपए नगद देने का भी ऐलान किया। इसके अलावा अच्छे स्कूल में मुफ्त शिक्षा और अच्छे अस्पताल में मुफ्त इलाज का भी आप पार्टी का वादा है। इसके बाद जो वेतन भोगी वर्ग है उसके लिए पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की घोषणा की है। इस तरह गरीब, निम्न मध्य वर्ग और मध्य वर्ग के लिए केजरीवाल ने जमकर घोषणाएँ की है। बावजूद इसके उनकी राजनीति में एक कमी झलक रही है, वह यह थी कि गुजरातियों को वे विपक्ष के साथ राजनीति करते हुए दिख रहे थे। इसका गुजरात में मतलब होता है कि वे हिंदू विरोधी और राष्ट्र विरोधी। केजरीवाल को इससे बाहर निकलने की जरूरत दिख रही थी, तभी उन्होंने अपने को विपक्ष की राजनीति से बाहर कर लिया। अब वे भाजपा का विरोध कर रहे हैं, लेकिन देश की पारंपरिक भाजपा विरोधी पार्टियों के साथ मिलकर राजनीति नहीं कर रहे हैं। यह बहुत गंभीर और शातिर पोजीशनिंग है। भाजपा के विरोध का उनका एजेंडा दूसरा है। वे गवर्नेंस के साथ-साथ भाजपा की आलोचना इसलिए भी करने लगे हैं क्योंकि वह कट्टर हिंदू एजेंडे को लागू नहीं कर रही है। वे हिंदुत्व के मसले पर भाजपा का विरोध कर रहे हैं। उनकी ये पोजीशनिंग एक बड़े तबके को अपील कर सकती है। पिछले विधानसभा चुनाव में गुजरात में आम आदमी पार्टी को सिर्फ 24,000 वोट मिले थे। यह कुल वोट का आधा प्रतिशत भी नहीं था। उसके उलट भाजपा को उनपचास और कांग्रेस को 42 प्रतिशत के करीब वोट मिले थे। उसके बाद से आम आदमी पार्टी ने गुजरात में बड़ी राजनीति की है। स्थानीय निकाय चुनावों में आपने सूरत में अच्छा प्रदर्शन किया और 28 सीटें जीती। केजरीवाल के पास प्रशांत किशोर की तरह चुनावी रणनीतिकार संदीप पाठक है, जिन्होंने पंजाब में आपकी जीत में अहम भूमिका निभाई थी। उन्होंने गुजरात के वोट का आंकड़ा भी बैठाया होगा। उनको पता है कि अपनी कल्याणकारी और मुफ्त बांटने की योजनाओं से केजरीवाल भाजपा और कांग्रेस दोनों को मिले हुए हिंदू वोटों में सेंध लगा सकते हैं। अगर उनका प्रयोग सफल होता है और वे सम्मानजनक वोट हासिल करने में कामयाब होते हैं तो उनकी राजनीति निश्चित ही आगे बढ़ेगी। ध्यान रहे, पिछले दिनों खबर आई थी कि गुजरात में पार्टी नेताओं की एक बैठक में किसी ने केजरीवाल को ज़्यादा तवज्जो नहीं देने की बात कही थी, तो Amit Shah ने कहा था कि वे केजरीवाल को लेकर सिर्फ 2022 के लिए ही नहीं और 2024 के लिए ही नहीं, बल्कि दो के लिए भी सोच रहे हैं। अब दूसरी गपशप है, इसका शीर्षक है केजरीवाल को नहीं चाहिए मुस्लिम वोट। क्यों? दरअसल Arvindkajeriwal की राजनीति मुस्लिम आबादी को छोड़कर है। जिन राज्यों में मुसलमान कम है वहीं केजरीवाल अपने हिंदू चेहरे को उभार रहे हैं। गुजरात में मुस्लिम आबादी 10 प्रतिशत से भी कम है और 88 प्रतिशत से ज़्यादा हिंदू आबादी है। राजस्थान में मुस्लिम आबादी 9 प्रतिशत है और हिंदू आबादी 88 प्रतिशत से ज़्यादा है। मध्य प्रदेश में मुश्किल मध्य प्रदेश में मुस्लिम आबादी कोई पौने सात प्रतिशत है और 90 प्रतिशत से ज़्यादा आबादी हिंदू है। छत्तीसगढ़ में तो मुस्लिम आबादी सिर्फ 2 प्रतिशत है। हरियाणा में 7 प्रतिशत, हिमाचल प्रदेश में 2 प्रतिशत और उत्तराखंड में 1 प्रतिशत मुस्लिम है। सोचे, इन राज्यों में सेकुलर राजनीति करने का केजरीवाल को भला क्या फायदा है। बड़ी आसानी से इन राज्यों में मुस्लिम आबादी की अनदेखी करके कट्टर हिंदू की राजनीति की जा सकती। यही काम केजरीवाल कर रहे हैं। जिस तरह भाजपा नेताओं ने उत्तर प्रदेश में 80 बनाम 20 प्रतिशत की राजनीति की बात कही थी और कई नेताओं ने कहा कि उनको मुस्लिम वोट नहीं चाहिए, उसी तरह केजरीवाल की पार्टी के नेता इन राज्यों में कह सकते हैं कि उनको मुस्लिम वोट नहीं चाहिए। इससे हिंदू मतदाताओं में उनकी साख मजबूत होगी। तभी केजरीवाल की पूरी रणनीति कांग्रेस को टारगेट बनाते हुए इसकी रियल तस्वीर गुजरात चुनाव में मिलेगी। उसने गुजरात में एक प्रतिशत से नौ प्रतिशत तक के मुस्लिम वोट में कांग्रेस के साथ कंपटीशन करने की बजाय पिचासी से नब्बे प्रतिशत वोट में भाजपा से मुकाबला करने का रास्ता चुना। इस बड़ी हिंदू आबादी में जैसे ज़्यादातर लोग गरीब या निम्न मध्य वर्ग के हैं, जिनके लिए सांप्रदायिक एजेंडा जितना महत्वपूर्ण है उससे ज़्यादा आर्थिक एजेंडा अहम है। ऐसे वोटों में केजरीवाल की मुफ्त में सारी चीज़ें बांटने की राजनीति ज़्यादा अपील करेगी। अगर केजरीवाल भाजपा से आगे बढ़कर हिंदू राजनीति करते हैं और साथ में बिजली पानी मुफ्त देने का ऐलान करते हैं, मुफ्त राशन और महिलाओं को एक एक हजार रुपए देने की घोषणा करते हैं, तो वे उस वोट में भी, भाजपा के वोट में भी सेंध लगा सकते हैं। हिंदू वोट में जो लोग भाजपा से नाराज हैं उनको केजरीवाल में एक विकल्प मिल रहा है। ऐसे हिंदू वोट मान सकते हैं कि जैसे दूसरे नेता मुस्लिम परस्ती करते रहे हैं वैसा केजरीवाल नहीं कर रहे हैं। वे हिंदू हितों की बात करते हैं और जैसा कि उन्होंने खुद कहा है कि वे कट्टर राष्ट्रवादी हैं, यानी जैसे भाजपा और संघ है वैसे आम आदमी पार्टी है। अगर हिंदुओं में ये धारणा बनती है तो कांग्रेस के लिए बड़ी मुश्किल होगी। फिर भाजपा से नाराज या भाजपा की सरकारों से नाराज हिंदू वोट आप पार्टी से जुड़ेंगे।
इसी तरह गरीब और निम्न मध्य वर्ग का वोट भी केजरीवाल के साथ जा सकता है। भाजपा की सरकार वाले राज्यों में जो सत्ता विरोध वोट सहज रूप से कांग्रेस को मिलता था, वह केजरीवाल को जा सकता। इस राजनीति को साधने के लिए केजरीवाल अपना हिंदू एजेंडा चलाने के अलावा कांग्रेस को हिंदू विरोधी बतलाने की भी राजनीति करेंगे। इसी कारण एक तरफ भाजपा को चिंता है कि केजरीवाल उसके हिंदू वोट में सेंध लगा सकते हैं, तो दूसरी ओर कांग्रेस को चिंता है कि वे भाजपा विरोधी हिंदू वोट यदि ले गए तो कांग्रेस के पास फिर बचेगा क्या। तीसरी गपशप में मेरा सवाल है कि केजरीवाल से विपक्ष को फायदा है या नुकसान? यह सवाल अहम है। Arvindkajeriwal की राजनीति पर भाजपा के बाद सबसे ज्यादा यदि किसी की नजर है तो वह कांग्रेस पार्टी की है। देश की बाकी पार्टियों को उनकी राजनीति से खास मतलब नहीं है। केजरीवाल की आम आदमी पार्टी देश के उन राज्यों में राजनीति नहीं कर रही है जहां गैर कांग्रेस और गैर भाजपा दलों की सरकार है, जहां कोई दूसरी प्रादेशिक पार्टी मजबूत है। उत्तर प्रदेश, बिहार से लेकर झारखंड, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और दक्षिण भारत के पांचों राज्यों में जहां भी प्रादेशिक पार्टियां मजबूत हैं और कांग्रेस हाशिए पर है, तो वहां के केजरीवाल, वहां रा, केजरीवाल राजनीति नहीं करते हैं। इसलिए उन राज्यों के नेता केजरीवाल की चिंता भी नहीं करते हैं। उल्टे वे भाजपा के खिलाफ विपक्ष की साझा राजनीति में उनकी भूमिका मानते हैं। तभी चंद्रशेखर राव से लेकर ममता बनर्जी और नीतीश कुमार दिल्ली में उनसे मिलते हैं। लेकिन अब इन नेताओं का क्या रुख होगा, यह देखना है। रुपए पर लक्ष्मी और गणेश की फोटो लगाने के केजरीवाल के सुझाव के बाद प्रदेशों के क्षत्रप उनके प्रति अपना नजरिया बदल सकते हैं। मगर कुल मिलाकर केजरीवाल पहले भी कांग्रेस के लिए सिरदर्द थे और अब भी कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। केजरीवाल का सारा फोकस उन राज्यों पर है जहां कांग्रेस मजबूत है। जिस तरह से भाजपा ने कांग्रेस को आसान टारगेट माना हुआ है, उसी तरह केजरीवाल ने भी कांग्रेस को निशाना बना रखा है। उनको लगता है कि भाजपा जो भी कांग्रेस के खिलाफ करती है, कांग्रेस के खिलाफ जो भी नैरेटिव बनता है, तो उसका फायदा आप पार्टी को भी मिल सकता है। केजरीवाल भाजपा की मुहिम और प्रचार के दम पर ही कांग्रेस को निपटाकर उसकी जगह लेने की राजनीति कर रहे हैं। इसी में धीरे-धीरे केजरीवाल की हिंदू राजनीति का चेहरा निश्चित ही उभरता हुआ है। अगर बारीकी से देखें तो कांग्रेस जिन राज्यों में मजबूत है उनमें से दो तीन राज्यों को छोड़ दे तो बाकी जगह मुस्लिम आबादी औसत से बहुत कम है। ऐसे राज्यों में केजरीवाल के लिए हिंदू राजनीति करना आसान है।
इन राज्यों में भाजपा के साथ साथ एक और हिंदू पार्टी की गुंजाइश है। इसके उलट जिन राज्यों में क्षत्रप पार्टियां मजबूत है, वहां मुस्लिम आबादी बहुत बड़ी है। वहां हिंदू राजनीति करने वाली दूसरी पार्टी के लिए गुंजाइश कम है। यही कारण है कि केजरीवाल बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल, आसाम आदि राज्यों में राजनीति नहीं करने जा रहे हैं। वे दिल्ली के बाद गुजरात पर ध्यान लगाए हुए हैं और उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश आदि राज्य उनके निशाने पर है। Congress इन राज्यों में सरकार में है या फिर मुख्य विपक्षी पार्टी है। बहरहाल, गपशप का 29 अक्टूबर 2022 का एपिसोड मैं अब यहीं समाप्त करता हूँ। लेकिन हाँ, इस अनुरोध के साथ कि Arvindkajeriwal की राजनीति के पहलुओं पर मेरे खुलासे पर सोचे ज़रूर। बहुत बहुत धन्यवाद।
Do not forget to subscribe to our channel for all the latest gupshup on politics and my take on world affairs.